नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
केरल हाई कोर्ट ने सोमवार को वर्किंग महिलाओं का तबादला करते समय संस्थानों को सहानुभूति दिखाने को कहा। जस्टिस ए एम मुश्ताक और जस्टिस शोभा अन्नम्मा ईपेन की पीठ ने कहा, वर्किंग महिलाएं घर परिवार संभालती है, वे अपने बच्चों, बुजुर्ग माता-पिता की देखभाल करती है। नई जगह पर तबादला होने से उन्हें कई दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कोर्ट ने कहा, नई जगह पर ट्रांसफर होने से महिलाओं को परिवार और वर्क लाइफ बैलेंस करने में चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। उन्हें नए सोशल नेटवर्क और सपोर्ट सिस्टम को लेकर स्ट्रेस होता है। उन्हें करियर के प्रोग्रेस में रुकावट का सामना भी करना पड़ सकता है। ऐसे में हायर करने वाले व्यक्ति या संस्था को महिलाओं के प्रति संवेदना रखनी चाहिए। कोर्ट ने यह भी कहा कि महिलाओं के ट्रांसफर से उनके बच्चों की पढ़ाई भी प्रभावित होगी। मिड सेशन में बच्चों को एडमिशन मिलना मुश्किल होगा। कोर्ट ने कहा कि कामकाजी महिलाएं अपने घरों में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, इसलिए उनका ट्रांसफर ऑर्डर जारी करते समय इन बातों का ध्यान रखना चाहिए।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।